Hello everyone, my name is Surabhi Singh और आज मैं आपसे बात करने जा रही हूँ quartzcrystal के बारे में। अगर आपने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके पहले मैंने आपसे piezoelectric material के बारे में बात की थी। तो piezoelectric material का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है क्वार्ट्ज। quartzcrystal को हम पढ़ेंगे कि हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और क्या-क्या उसकी प्रॉपर्टीज़ है। तो जो क्वार्ट्ज स्ट्रक्चर होता है वो आपका सिलिकेट टेट्राहेड्रल के फॉर्म में होता है, मतलब सिलिकेट टेट्राहेड्रल के रिपीटेशन के फॉर्म में आपका क्वार्ट्ज स्ट्रक्चर होता है। और क्वार्ट्ज स्ट्रक्चर का सबसे अच्छा यूज़ crystal oscillator में होता है। इसका क्या मतलब है crystal oscillator? अगर आप ईडीसी के स्टूडेंट हैं तो आप बहुत अच्छे से समझ सकते होंगे कि ऑस्किलेटर का क्या काम होता है। अगर आप मैकेनिकल या सिविल के स्टूडेंट हैं तो आप इतना समझ लीजिए कि ऑस्किलेटर बेसिकली आपका रिपीटेटिंग वेव फॉर्म को जनरेट करने के लिए यूज़ होता है। अगर हम quartzcrystal की बात करते हैं तो उसकी सबसे अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती है क्योंकि वो फिक्स फ्रीक्वेंसी पे काम करता है। टेम्परेचर चेंज होने के साथ साथ वो क्रिस्टल जो स्ट्रक्चर होता है वो चेंज नहीं होता। ये crystal oscillator की सबसे अच्छी प्रॉपर्टी होती है। आप जैसा कि देख रहे हैं कि ये हम आपका क्वालिटी फैक्टर और फ्रीक्वेंसी के बीच में ग्राफ बताए हैं। इसका क्या मतलब है? अगर हम नॉर्मल ऑस्किलेटर की बात करते हैं, नॉर्मल ऑस्किलेटर जो आपका इंडक्टर या कैपेसिटेंस से बनता होता है तो उसका क्वालिटी फैक्टर ट्वेंटी थाउजेंड होता है। बट अगर हम क्वार्ट्ज से कोई ऑस्किलेटर बनाते हैं तो उसका जो आपका क्वालिटी फैक्टर है वो बहुत ज़्यादा हो सकता है, अदरवाइज ट्वेंटी थाउजेंड से वो टू लाख तक वेरी कर सकता है। quartz material जो आपका होता है वो पॉलीक्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, तो वो डायरेक्शन पर डिपेंडेंट होता है। आइए बात करते हैं quartzcrystal स्ट्रक्चर के बारे में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको तीन एक्सेस दिखाई गई हैं। ये आपका एक quartz material है। quartz material से हम एक पर्टिकुलर पोर्शन को एक्सट्रैक्ट करते हैं ऑस्किलेटर बनाने के लिए। तो यहाँ पर आपको तीन एक्सेस दिख रही होंगी, एक्स एक्सेस, वाई एक्सेस, ये आपकी वाई एक्सेस है और ये आपका जेड एक्सेस है। तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि एक्स एक्सेस वाई एक्सेस के परपेंडिकुलर ही हो, तो बट यहाँ पर हम अगर कोई quartz oscillator बनाते हैं या crystal oscillator बनाते हैं तो उसके लिए हम इस पर्टिकुलर मटेरियल से, से कोई पोर्शन को एक्सट्रैक्ट करते हैं। ये चीज़ हम कैसे डिसाइड करेंगे कि हम कौन सा पोर्शन एक्सट्रैक्ट करें, तो हम बेसिकली यहाँ पर कट लगाते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि तीन कट के बारे में मैंने बात किया है, X cut, Y cut and A T cut. Clear है? तो अगर हम एक्स कट की बात करते हैं तो एक्स कट हमारा क्या है, एक्स एक्सेस के परपेंडिकुलर है और जेड एक्सेस के पैरेलल है। ये चीज़ याद रखिएगा। पहला कट हम जिसकी बात कर रहे हैं, कट हम क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि हम कट लगाकर ही बेसिकली quartz material से crystal oscillator बनाने के लिए कुछ पोर्शन लेंगे। तो पहला कट है आपका एक्स कट। दूसरा कट आप देख रहे हो वाई कट है। वाई कट क्या है, वाई एक्सेस के परपेंडिकुलर है। क्लियर है?
और आपका जो वाई एक्सिस है ये क्या है, आपका दो साइड को जो कट कर रहा है उसे हम वाई एक्सिस बोल रहे हैं। इसके अलावा जो आपका तीसरा कट होता है that is AT cut. AT cut आपका जेड एक्सिस से 35 डिग्री एंगल पर होता है। और अगर हम इसी जेड एक्सिस से 49 डिग्री एंगल पे बात करें तो वो कट आपका बीटी कट होता है। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। अब हम एक्स कट की प्रॉपर्टीज़ को अगर बताएँ तो अगर हमने कोई क्रिस्टल इस पर्टिकुलर एक्स कट से हमने कोई भी ऑस्किलेटर बनाया है, उस ऑस्किलेटर एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे काम करेगा। इनके अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज़ करेंगे तो वो जो पर्टिकुलर फिक्स फ्रीक्वेंसी पे काम कर रहा था वो फिक्स फ्रीक्वेंसी पे ना काम करके फ्रीक्वेंसी को वेरी कर देगा। यानी जो एक्स कट होता है वो निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट को फॉलो करता है। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज़ करेगा फ्रीक्वेंसी डिक्रीज़ करती जाएगी, यानी वो अपनी फ्रीक्वेंसी से शिफ्ट होता जाएगा। वाई कट की बात करें तो हमारा क्या है, पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट है, मतलब जैसे जैसे हम टेम्परेचर को बढ़ाएंगे वो हायर फ्रीक्वेंसी पे वर्क करना लगेगा। बट हमें क्या चाहिए होता है कि फिक्स फ्रीक्वेंसी पे वर्क करें, यानी टेम्परेचर के बढ़ाने से अगर कोई ऑस्किलेटर जो हमने बनाया है वो डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी पर ना वर्क करे, तो इसलिए हम क्या चूज़ करते हैं, एटी कट चूज़ करते हैं, क्योंकि इसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट ज़ीरो होता है, यानी ये इंडिपेंडेंट होता है, टेम्परेचर बढ़ाने या घटाने से आपकी फ्रीक्वेंसी पर चेंजेस नहीं आते हैं। तो ये बेसिकली आपका क्वार्ट्ज जो आपका मटेरियल है इसका एक ओवरव्यू हो गया है। आइए हम थोड़ी सी थ्योरी जान लेते हैं। एटी कट होता है 35 डिग्री विद जेड एक्सिस है, जीरो टेम्परेचर कोफिशिएंट, जो मैंने आपको पूरी थ्योरी बताई वो मैंने यहाँ पे लिख दी है। If we fix size, cut and shape of crystal then it will operate to fix frequency. अगर हम पर्टिकुलर साइज, शेप और कट को चूज करते हैं तो वो एक पर्टिकुलर फिक्स फ्रीक्वेंसी के लिए काम करता है। For generation of particular range of frequency in quartz crystal we will choose particular size, shape and angle for particular direction. यानी ये पॉलीक्रिस्टलाइन है तो अगर हमें पर्टिकुलर रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी के लिए बनाना है तो हमें पर्टिकुलर शेप के पर्टिकुलर एंगल से ही कट करना पड़ेगा quartz crystal के लिए। Each and every cut has a unique way of frequency variation with a temperature. As T increases, frequency of the quartz crystal will vary depend upon the which cut have chosen. जो मैं, जो मैंने आपको बताया कि एटी कट रहेगा तो जीरो टेम्परेचर कोफिशिएंट है, सबसे ज़्यादा प्रिफर्ड कट जो होता है वो आपका एटी कट होता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ कि अगर आप जो quartz crystal है उसकी लेयरिंग करते हैं तो ये आप पर आपके डिफरेंट डिफरेंट हार्मोनिक जनरेट होते हैं। जैसे quartz crystal can be used to generate odd harmonics और even harmonics. It generate even harmonics then इसको हम क्या कहते हैं, हार्मोनिक oscillator कहते हैं। और जो ये लेयरिंग होती है crystal will call multitone crystals, यानी ये एफ नॉट है, यहाँ पर आप देखिए थ्री एफ नॉट, ये आपको मैंने ऑड हार्मोनिक oscillator का एग्जाम्पल दिया है। नेक्स्ट मैं बात करूँ अगर कि जैसे मैंने आपको बताया था piezoelectric material क्या होता है, अगर piezoelectric material पर हम स्ट्रेस अप्लाई करते हैं तो उसमें चार्ज जनरेशन होता है, यानी उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होती है या वोल्टेज डेवलप होता है। ये मैंने आपको पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में पढ़ाया था। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है तो पीछे की वीडियो ज़रूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है।
तो अगर हम किसी पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल पर स्ट्रेस या फोर्स को लगा रहे हैं तो वहाँ पर चार्ज जनरेट होता है या कह सकते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। तो जो आपका जो चार्ज प्रोड्यूस होता है वो किस बात की प्रोपोर्शनल होता है कि आप कितना फोर्स लगा रहे हो। तो इस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को हटाने के लिए हम क्या यूज़ किए हैं, डी। डी को हम बोलते हैं चार्ज सेंसिटिविटी कांस्टेंट, जिसकी यूनिट चार्ज पर न्यूटन। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि यहाँ से आपकी डी की यूनिट निकल जाएगी। अब चूंकि चार्ज जनरेट हुआ है और ये जो चार्ज है आप देख सकते हैं कि सेम इसी तरीके से चार्ज जनरेट होता है जिस तरीके से आपका कैपेसिटर में जनरेट होता है, यानी कैपेसिटर की दो प्लेट की तरह ये वर्क करते हैं। एक तो हम इस तरीके से कह सकते हैं कि जो टोटल चार्ज जनरेट हुआ है उसको हम क्या फॉर्मूला दे सकते हैं, Q equals to C V. Q को हम किससे रिप्लेस कर सकते हैं, डी और एफ से। यहाँ से अगर हम वोल्टेज की वैल्यू निकालें तो यहाँ से वोल्टेज की वैल्यू क्या आ जाएगी, डी एफ बाई सी। और सी हमें पता है कि अगर दोनों प्लेट के बीच का डिफरेंस टी है तो सी की वैल्यू क्या होती है, epsilon naught A by T. तो हम यहाँ पर ये सी की वैल्यू डालेंगे तो इससे हमारा ये फॉर्मूला जनरेट हो जाता है। इसको हमने रीअरेंज कर लिया, एफ के नीचे ए, एफ बाई ए को हम बोलते हैं pressure, D by epsilon naught को हमने जी एक अलग कांस्टेंट का नाम दिया, that is called voltage sensitivity, and T is the thickness. जो वोल्टेज की वैल्यू होती है वो वन मिली वोल्ट से थर्टी मिली वोल्ट के बीच में वेरी करती है। यहाँ पर आप यूनिट जरूर ध्यान रखिएगा, लाइक जी या डी किसकी वैल्यू दी हुई है ये डिपेंड करता है उसकी यूनिट क्या है। जी की यूनिट आपकी क्या है, वोल्ट मीटर बाई न्यूटन, और यहाँ पे क्या है आपकी कूलाम पर न्यूटन। ठीक है, आइए कुछ क्वेश्चंस पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन जरूर से सॉल्व कीजिएगा। The material which has the property of becoming electrically polarised in response to an applied mechanical stress. Same यही कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको यहाँ पे बताया है अभी। मैकेनिकल स्ट्रेस अप्लाई करेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगी। तो इस फिनोमेना को क्या कहते हैं, piezo electric, super conducting, ferro electric, opto electric. Comment box में आप मुझे आंसर जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो की, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, consider the following statement relating to piezo electric material and their effects. Stress applied to the material produce electric polarization. Second option is, second statement is an electric field applied to the material produces strain in it. All piezoelectric material are also ferroelectric material. तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। इस क्वेश्चन के लिए सॉल्व करने के लिए आपको मेरा पहले का वीडियो जरूर देखना होगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और स्टूडेंट खूब सारी पढ़ाई कीजिए ताकि सिलेक्शन बहुत जल्दी हो जाए आपका। Thank you.